nirbhaya केस में आज एक अहम सुनवाई होनी है। दरअसल आपको बता दें कि दोषी पवन की तरफ से क्यूरेटिव पिटीशन दाखिल की गई है और आज इसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। तो पिटीशन पर आज सुनवाई होनी है। तीनों दोषियों के पास जहां सभी विकल्प खत्म हो गए हैं, तो पवन के पास दया याचिका विकल्प बचा हुआ है फिलहाल क्यूरेटिव पिटीशन। लेकिन आपको बता दें कि जो हाल में आखिरी डेथ वारंट यहां पर जारी किया गया है वो 3 मार्च का जारी किया गया है और 3 मार्च सुबह 6 बजे नए डेथ वारंट के मुताबिक सभी को एक साथ फांसी दे दी जाएगी। लेकिन उससे पहले 2 दिन पहले ही ये क्यूरेटिव पिटीशन दोषी पवन की तरफ से दाखिल की गई है। देखना होगा कि आज सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या कुछ रुख रहता है। अमित दुबे हमारे साथ हमारे सहयोगी सीधे जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। अमित, लगातार एक तारीख मिल रही थी और तारीख पर तारीख मिल रही थी दरअसल इसमें, और अब जो तारीख मिली वो भी कहीं ना कहीं संशय है उस पर, क्योंकि ये पहले से ही कहा जा रहा था कि अभी भी क्योंकि पवन दो, दोषी जो पवन है उसके पास विकल्प हैं, तो ऐसे में उसका इस्तेमाल किया जा सकता है और आखिरकार इस्तेमाल कर लिया गया। अब आगे क्या अनुमान जताया जा रहा है?
काले बादलों।
देखिए, जो <clears throat> खास तौर पे जो कल पटियाला हाउस कोर्ट ने डेथ वारंट यानी फांसी के लिए तारीख मुकर्रर की है, उसमें भी फांसी होने में पूरा संशय बना हुआ है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज कि जो दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि किसी केस के जो भी आरोपी हैं उन सबको एक साथ ही सजा होगी, यानी ऐसे में जो बचे हुए तीन आरोपी हैं उन्हें भी फांसी की सजा अभी होने वाली नहीं है।
हम्म।
दूसरा, उनका मामला भी सुप्रीम कोर्ट में जिसकी सुनवाई बाद में होनी है। और इसी बीच सबसे बड़ी चीज कि पवन की जो क्यूरेटिव पिटीशन है उस पर आज सुनवाई होगी। हालांकि साफ तौर पे लोग कह रहे हैं कि ये क्यूरेटिव पिटीशन जो है वो पूरी तरह से खारिज होगी, क्योंकि क्यूरेटिव पिटीशन का कोई औचित्य नहीं होता।
हम्म।
nirbhaya केस की सुनवाई जो है वो ए, खुल, ए, खुली प्रांगण में हुई है या खुली अदालत में हुई है, तो ऐसे
बिल्कुल, मतलब ये तो नहीं अमित, अमित इसका मतलब ये तो नहीं, क्योंकि एक हफ्ते का वक्त भी यहाँ पर कहा जा रहा था कि पवन को दिया गया था और उसमें ही कहा था कि आप एक हफ्ते के भीतर जो भी आपके अधिकार है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चूंकि वो हफ्ता खत्म हो गया हिदायत देने के बावजूद भी वो इस्तेमाल में नहीं लाया गया, तो इसलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से कह सकते हैं श्योरिटी शायद उस पर बातचीत ही ना हो।
देखिए, सबसे बड़ी चीज कि चूंकि जो वकील है एपी सिंह, वो साफ तौर पर कह रहे थे कि जब तक डॉक्यूमेंट्स मुहैया नहीं होते तब तक वो कोई भी कार्रवाई आगे नहीं कर सकते। और जो एक हफ्ते का टाइम दिया गया था उसके लिए भी जाहिर तौर पे इस तरह के एक्सक्यूज जो हैं वो इन दोषियों के वकीलों की तरफ से यहाँ पे रखे जाएंगे।
हम्म।
हालांकि क्यूरेटिव पिटीशन खारिज होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि क्यूरेटिव पिटीशन का औचित्य जब ही होता है जब किसी केस की सुनवाई कभी बंद कमरे में होती है।
जी।
और nirbhaya केस जिस तरह से रहा है, सब लोग सम्मिलित हुए, तो ऐसे में क्यूरेटिव पिटीशन खारिज होगी। लेकिन अभी भी दया याचिका का ऑप्शन जो है वो पवन के पास है।
हम्म।
इसके अलावा एक हफ्ते का समय और दिया जाता है, तो ऐसे में कल जो डेथ वारंट तीन तारीख के लिए जो फांसी पटियाला हाउस कोर्ट की तरफ से जारी की गई है, जो डेथ वारंट की तारीख जारी की गई है, उसमें एक बार फिर इन चारों दोषियों को फांसी होना मुश्किल लग रहा है।
हम्म।
जी।
चलिए नजर बनाए रखिएगा, अपडेट भी आगे आपसे लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी क्योंकि क्यूरेटिव पिटीशन यहाँ पर दोषी पवन के जरिए दाखिल की गई है। दरअसल आपको बता दें कि जो लास्ट डेथ वारंट जारी किया गया था वो तीन मार्च को लेकर जारी किया गया था, जिसको लेकर पहले से ही संशय था। अब देखना होगा कि आज की हियरिंग में क्या कुछ होता है। आशा देवी का इस पर क्या कुछ कहना है, आइए आपको सुनाते हैं।
सुप्रीम कोर्ट में विनय की क्यूरी पिटीशन पे आज सुनवाई है, तो हम उम्मीद करते हैं कि वो आज खारिज होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ही ये केस बार बार किसी न किसी रूप में जा रही है। 2014 से ही कभी एसएलपी के रूप में, कभी क्यूरी के रूप में, रिव्यू के रूप में। तो सुप्रीम कोर्ट में केस ये पूरे आईने की तरफ साफ है और हम उम्मीद करते हैं कि आज खारिज होगी। आ, पटियाला कोर्ट हाउस में भी सुनवाई है, वहाँ भी हम अभी डेट वारंट जारी है कल का। उम्मीद करते हैं कि वो पोस्टपोन ना हो और कल उनको।